नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वेदांत क्लासेज में। साथियों, पीछे स्क्रीन पर दिख रहा है राजस्थान का इतिहास, जो हमारा टॉपिक चल रहा है मेवाड़ का राजवंश। टॉपिक का नाम क्या है साथियों? मेवाड़ का राजवंश। हमारी बातें कहां तक हो गई कि मेवाड़ का संस्थापक कौन है? गुहिल राजवंश और सिसोदिया राजवंश, दो राजवंशों ने राज किया। तो गुहिल राजवंश का संस्थापक कौन है? वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? भूताला का युद्ध कब हुआ था? ये सारी चर्चाएं हमारी पिछली क्लासों में हो चुकी है। हमने पढ़ा था कि गुहिल राजवंश और सिसोदिया राजवंश, दो राजवंश क्या करके जाते हैं? राज करके जाते हैं, गुहिल और सिसोदिया। आप ये बोलोगे कि बार बार क्यों बता रहे हो, क्योंकि ये मुद्दे की बात है। मुद्दे की बात किस लिए है? प्रथम शासक हुआ था गुहिला द्वितीय। कौन सा द्वितीय? गुहिला द्वितीय, जिसको अक्सर गुहिल के नाम से भी जाना जाता है और कहा जाता है कि इन गुहिला द्वितीय या गुहिल ने अपने ही नाम पर क्या किया था? राजवंश की स्थापना की थी। वास्तविक राज जो संस्थापक है इस गुहिल वंश का वो कौन है? बप्पा रावल। कौन से रावल? बप्पा रावल। और बप्पा रावल को डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा जो इतिहासकार हुए थे, उन्होंने क्या कहा था? काल भोज। कौन सा भोज? काल भोज। दूसरा राजवंश कौन सा है? सिसोदिया राजवंश। जबकि गुहिल राजवंश का जो अंतिम शासक है वो कौन थे? रावल रतन सिंह। कौन है? रावल रतन सिंह। इनके पिताजी कौन थे रावल रतन सिंह जी के? तो इनके पिताजी थे समर सिंह जी। कौन से सिंह जी? समर सिंह जी। चर्चा हुई थी कि समर सिंह जी के दो पुत्र थे, ज्येष्ठ पुत्र या बड़े पुत्र का नाम था राहुल रतन सिंह और छोटे पुत्र का नाम क्या था? कुंभकर्ण। राहुल रतन सिंह क्या बनते हैं? चित्तौड़ के शासक बनते हैं। जबकि कुंभकर्ण कहां जाते हैं? नेपाल जाकर गुहिल वंश की एक शाखा चलाते हैं जिसको शाही वंश कहा गया। क्या करते हैं? समर सिंह जी के दो पुत्रों में से एक पुत्र कुंभकर्ण, कौन से करण? कुंभकर्ण गए कहां? नेपाल। कहां गए? नेपाल। नेपाल में क्या की? शाही वंश की स्थापना की। अगर पूछ ले कि नेपाल के शाही वंश का संबंध राजस्थान के कौन से वंश से है, तो आप सीधे सीधे बताना, वेदांत क्लासेज में मेवाड़ वंश की सीरीज चल रही थी, उसी में बताया गया गुहिल वंश। और गुहिल वंश के शासक समर सिंह, समर सिंह जी के दो पुत्र राहुल रतन सिंह, जो क्या है? गुहिल वंश के अंतिम शासक या राहुल शाखा के अंतिम शासक। जबकि कुंभकर्ण कौन है? उन्हीं के छोटे भाई, तो कहां चले गए? नेपाल चले गए। नेपाल जाकर क्या करते हैं? शाही वंश की स्थापना करते हैं।
ठीक है, देखो साथियों, आपका ध्यान बिल्कुल इधर होना चाहिए, गुस्ताखी मत करना, इधर उधर देखना मत, बिल्कुल वीडियो पे आपका ध्यान होना चाहिए। समर सिंह जी, कौन से सिंह जी? समर सिंह जी। समर सिंह जी से आगे जितने भी शासक हुए गुहिल राजवंश के महत्वपूर्ण शासक, उन पे हमारी चर्चा हो चुकी है। हमने यह भी पढ़ लिया कि त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण किसने करवाया, त्रिभुवन नारायण मंदिर को मोकल का मंदिर क्यों कहा जाता है, वर्धमान जो नाम है वो क्या है। उसके बाद में हमने श्याम पार्श्वनाथ मंदिर को भी पढ़ा था कि चित्तौड़गढ़ का जो श्याम पार्श्वनाथ मंदिर है वो किसने बनवाया था, तेज सिंह जी के महारानी थे और उनका नाम क्या था, जैतल देवी। और तेज सिंह जी के पुत्र थे, उनका नाम मिलता है समर सिंह। कहने का मतलब तेज सिंह जी कौन थे? राहुल रतन सिंह जी के दादोसा। क्या कौन थे? राहुल रतन सिंह जी के दादाजी। ठीक है, समर सिंह जी के दो पुत्र, दो पुत्रों में से एक पुत्र कौन है? रावल रतन सिंह। रावल रतन सिंह, जिनका शासनकाल क्या है भाइयों? इनका शासनकाल है 1302 से लेकर 1303। कहने का मतलब साल भर पूरा शासन किया ही नहीं था, 8 से 10 महीनों का इनका क्या है शासन काल। दूसरे पुत्र का नाम क्या था? कुंभकर्ण। कौन से कर्ण? कुंभकर्ण। और कुंभकर्ण कहां चले जाते हैं? नेपाल चले जाते हैं। यह चर्चा अपनी हो चुकी है। नेपाल जाकर क्या करते हैं? शाही वंश की स्थापना। वंश कौन सा है रे लाडलो? शाही वंश। कौन सा वंश है? शाही वंश। इधर देखना, राहुल रतन सिंह जी की अपनी चर्चा रहेगी, पद्मिनी की कहानी पढ़ेंगे, चित्तौड़गढ़ का प्रथम शाखा पढ़ेंगे और अलाउद्दीन खिलजी जो खिलजी वंश का शासक था दिल्ली सल्तनत का, उसकी यहाँ चर्चा रहेगी। अमीर खुसरो का क्या कहना था, पद्मावत ग्रंथ की जो जबानी है या उसमें क्या लिखा गया है मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा, वो सारी चर्चाएं आज जी इसी क्लास में हम करेंगे। तो साथियों देखना, रावल रतन सिंह कौन से है? रावल रतन सिंह। रावल रतन सिंह। मोटी मोटा स्ट्रक्चर हम सेट करते हैं, डायग्राम थोड़ा सेट करते हैं, थोड़ा शीर्षक बनाते हैं, भूमिका बनाते हैं। तो पहली पहली मोटी मोटी भूमिका क्या बनाएंगे? इनका शासनकाल। शासनकाल क्या था? 1302 से लेकर 1303। अगर पूछ ले कि रावल रतन सिंह जी का शासनकाल क्या था, तो 1302 से लेकर 1303। ठीक है भाइयों, रटना साथ साथ में बोलना। शासक कहां के थे? मेवाड़ के गुहिल राजवंश के, मेवाड़ गुहिल राजवंश के, गुहिल राजवंश के अंतिम शासक, राजवंश के अंतिम शासक।
कौन से शासक? अंतिम शासक किसके? मेवाड़ के। कौन से राजवंश के? गुहिल राजवंश के। ठीक है, अब ये अंतिम शासक थे तो मैं ये भी लिख सकता हूं कि रावल शाखा या रावल उपाधि के, रावल शाखा के अंतिम शासक, अंतिम शासक। क्वेश्चन आएगा कि रावल शाखा या गुहिल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे, तो कौन थे साथियों? Rawal Ratan Singh, R R S. देखो पिता कौन थे? पिता थे समर सिंह। कौन से सिंह? समर सिंह। रानियां कौन कौन थी? रानियां, एक प्रमुख रानी का नाम मिलता है पद्मिनी। कौन सी मिनी? पद्मिनी। और एक रानी थी इनकी नागमती या नागवती। ठीक है साथियों, देखो रावल रतन सिंह जो कौन है, मेवाड़ में जो गुहिल राजवंश था, गुहिल राजवंश के क्या है? अंतिम शासक। हमने चर्चा की थी कि गुहिल शासक होते थे वो अपने नाम के आगे रावल लगाते थे, जबकि सिसोदिया शासक हुए थे वो उनके नाम के आगे क्या लगाते थे? राणा या महाराणा। तो राणा महाराणा वो सिसोदिया वाला चलेगा, जबकि गुहिल वाला क्या चलेगा? रावल। और रावल शाखा का अंतिम शासक कौन हुआ फिर? रावल रतन सिंह। कौन से सिंह? रावल रतन सिंह। पिता कौन थे इनके? समर सिंह जी। दो रानियां महत्वपूर्ण थी, एक रानी का नाम मिलता है पद्मिनी और दूसरी रानी कौन सी थी? नागमती या नागवती। ठीक है साथियों, देखो इधर देखना, ये क्या है अपना भारत। क्या है? भारत। और भारत के उत्तरी पश्चिमी ये एरिया कौन सा है? राजस्थान। कौन सा एरिया है? राजस्थान। ठीक है साथियों, अब ये राजस्थान है तो यही क्या है? दिल्ली। क्या है? दिल्ली। समझना, चित्तौड़गढ़ का युद्ध पढ़ रहे हैं हम, चित्तौड़गढ़ का प्रथम शाखा पढ़ रहे हैं। शाखे से पहले मैं बताना चाहूंगा कि भारत है, भारत में ये क्या है? राजस्थान या राजपूताना। और इसी राजस्थान के अंदर, राजस्थान के दक्षिण में क्या है? मेवाड़। क्या है? मेवाड़। इस समय मेवाड़ के शासक कौन थे? मेवाड़ के शासक थे रावल रतन सिंह। रावल रतन सिंह।
रावल रतन सिंह जब मेवाड़ के शासक थे, उसी समय दिल्ली का शासक कौन था? दिल्ली पर कौन से वंश का शासन था? खिलजी वंश का। कौन सा वंश? खिलजी वंश। और खिलजी वंश का महत्वपूर्ण शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। कौन सा दिन खिलजी? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी। अब यह भारत है तो भारत के बिल्कुल दक्षिण में समुद्री सीमा बनाने वाला देश कौन सा है? श्रीलंका। कौन सी लंका? श्रीलंका। और श्रीलंका का शासक कौन था? श्रीलंका के शासक थे गंधर्व सेन। कौन से सेन? गंधर्व सेन। गंधर्व सेन की महारानी थी, उनका नाम क्या है? चंपावती। कौन सी वती? चंपावती। चंपावती और गंधर्व सेन की विश्व सुंदरी पुत्री कौन थी? तो वो थी पद्मिनी। कौन सी मिनी? पद्मिनी। और इसी पद्मिनी के पास क्या था? एक इंसानों जैसी हूबहू आवाज निकालने वाला हीरामन तोता। कैसा तोता? हीरामन तोता। ठीक है साथियों, यहां तक बात कंप्लीट होती है कि यह है अपना भारत। भारत में यह है राजस्थान, उत्तर पश्चिम में राजस्थान है। राजस्थान के दक्षिण में क्या है? मेवाड़ रियासत। कौन सी रियासत? मेवाड़ रियासत। और मेवाड़ रियासत के शासक कौन थे? रावल रतन सिंह। कौन से शासक? रावल रतन सिंह। और रावल रतन सिंह के समय दिल्ली का शासक कौन था? खिलजी वंश का अलाउद्दीन खिलजी। कौन सा दीन खिलजी? अलाउद्दीन खिलजी। जबकि भारत के दक्षिण में जो देश है उसका नाम क्या है? श्रीलंका। कौन सा देश है? श्रीलंका। और श्रीलंका पर शासक किसका था? गंधर्व सेन का। गंधर्व सेन वहां के शासक थे, उनकी पत्नी थी चंपावती, और इन दोनों की पुत्री कौन थी? कहने का मतलब श्रीलंका की राजकुमारी कौन थी? पद्मिनी। और श्रीलंका के अंदर कहां के शासक थे ये? सिंहल द्वीप के। कौन सा द्वीप? सिंहल द्वीप। और इसी सिंहल द्वीप के शासक कौन? गंधर्व सेन। गंधर्व सेन की पुत्री कौन थी? पद्मिनी। पद्मिनी के पास क्या था? हीरामन तोता। किस प्रकार का तोता था ये? ये इंसानों की हुबहू क्या करता था? नकल उतारता था या आवाज निकालता था। ठीक है साथियों, बात यहां पूरी नहीं होती है, बात तो अभी स्टार्ट हुई है। यहां तक स्ट्रक्चर आपको पता चला भारत का। में मेवाड़ कहां है, श्रीलंका से भारत के संबंध क्या थे, दिल्ली से संबंध क्या थे, ये बातें पता चली कि मेवाड़ के शासक रावल रतन सिंह जी थे। उसी समय दिल्ली का शासक अलाउद्दीन खिलजी था, एक प्रकार का नाजोगा शासक था। देखो अलाउद्दीन खिलजी, कौन सा दीन खिलजी? कोई भी अपने दिल पे नहीं ले, ये काल्पनिक तथ्य है। अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी की पुत्री का नाम क्या था? फिरोजा। सुनना मेरी बात को गौर से सुनना, पुत्री कौन थी? फिरोजा। इसकी पत्नी कौन थी? चिमना बेगम। चिमना बेगम। फिरोजा का बॉयफ्रेंड या फिरोजा वन साइडेड लवर किसकी थी? तो ये थी बीरमदेव चौहान की। कौन से देव चौहान की? बीरमदेव चौहान की। बीरमदेव किसका पुत्र था? यह था कान्हड़ देव का। और कान्हड़ देव शासक कहां के थे? ये थे अपने जालोर के। कहां के शासक थे? जालोर के शासक थे। इसी चिमना बेगम जो कौन थी? अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी थी या रानी थी या बेगम थी, उसी चिमना बेगम का बॉयफ्रेंड कौन था? मोहम्मद शाह। कौन से शाह? मोहम्मद शाह। अब देखो इस बात से आपको क्या पता चलता है, जो परिवार था किस प्रकार का परिवार था, पारिवारिक रिश्ते किस प्रकार से रहे होंगे। पुत्री का चक्कर किसी और से चल रहा है, चिमना बेगम का चक्कर जो अलाउद्दीन खिलजी की बेगम थी उसका चक्कर किसी और से चल रहा है। तो अब ये खुद अलाउद्दीन खिलजी क्या चरित्र वाहन आदमी था या चरित्रहीन आदमी था? देखो अलाउद्दीन खिलजी भी किसकी पीछे पड़ा हुआ था? पद्मिनी के पीछे। पढ़ने का प्रमुख कारण क्या था? जो चित्तौड़ या मेवाड़ के राहुल रतन सिंह जी थे, उनका दरबार का एक ब्राह्मण था और ब्राह्मण का नाम क्या था? राघव चैतन्य। नाम क्या था? राघव चैतन्य। देखो हुआ क्या था, एक बार नागमती जो राहुल रतन सिंह जी की पत्नी होती है या रानी होती है पद्मावती से पहले, वो क्या बोलती है कि मुझे चाहिए मोती। मुझे क्या चाहिए? मोती। देखो कहानी है, कहानी को कहानी के रूप में ही ले। नागमती, नागमती मैंने पहले ही लिखा था, इसको मैं नागवती बोलूंगा, फिर भी आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नागमती या नागवती जो रानी किसकी थी? रावल रतन सिंह की। कौन से रतन सिंह की? रावल रतन सिंह की। नागमती या रागवती क्या बोलती है रावल रतन सिंह जी को, अपने पति को क्या बोलती है? पिया मुझे क्या चाहिए? मोती। भरतार मुझे क्या चाहिए? मोती। अब मोती मेवाड़ में कहां? मेवाड़ के नाडियों खोपचों में कहां? मेवाड़ में कहां? तो मिलेंगे कहां ये? ये मिलेंगे अपने समुंदर में। कहां मिलेंगे? समुंदर में। अब समुंदर कहां है? तो समुंदर में अगर मोती ढूंढने जाना है तो श्रीलंका की तरफ जाना पड़ेगा। देखो ये भारत या बंगाल की खाड़ी या अरब सागर, तो ये समुंदर है, तो यहां ही क्या मिलेंगे? मोती मिलेंगे। मोती की खोज में कहां चले गए? मोती की खोज में चले गए ये सीधे सीधे श्रीलंका के जंगलों में। श्रीलंका के जंगलों में।
भटकते भटकते मोती ढूंढ रहे थे, नहीं मिले नहीं मिले। उसी समय क्या हुआ, एक इंसान की आवाज निकालने वाला हीरामन जो तोता हमने चर्चा की थी रानी पद्मावती का था, वो क्या करता है, जंगल में आ पहुंचता है। और वहीं कौन थे, रावल रतन सिंह। हीरामन तोता आता है। कौन आया, हीरामन तोता। और आजकल हीरामन तोता कौन है, जो है रट्टू। तो क्या करेगा, किताबों को रटने में विश्वास करेगा, वही क्या है, तोते हैं। तो ये हीरामन तोता उस समय क्या था, रट्टू था। हीरामन तोते ने क्या किया, रावल रतन सिंह जी को आके बोला, भाई साहब यहाँ क्यों आए हो? तो बोलते हैं, मेरी महारानी के लिए मैं मोती लेने के लिए आया हूं। जो मेवाड़ से करीब करीब हजारों किलोमीटर दूर, हजारों मील दूर समुद्र में मोती खोजने के लिए चला जाता है, इसका मतलब क्या है कि वो अपनी रानी से क्या करता है, बहुत प्यार करता है, बहुत ज्यादा प्यार करता है, तभी ऐसा करेगा कोई आशिक। उसी समय हीरामन तोते ने बोला, नागमती जो आपकी पत्नी है उसकी सुंदरता कुछ नहीं है, सुंदरता किसकी है, पूरे विश्व में पद्मिनी की है। तो क्या है, मिस वर्ल्ड है, विश्व सुंदरी है। कौन है, विश्व सुंदरी, जिसका नाम क्या है, पद्मिनी। और पद्मिनी की सुंदरता का बखान कौन करता है, हीरामन तोता राहुल रतन सिंह जी के सामने बैठता है और उनको गोलियां देना स्टार्ट कर देता है कि पद्मिनी ऐसी, पद्मिनी वैसी, इतनी सुंदर, फलाना ढेगड़ा पूंछड़ा, उसकी सुंदरता की क्या कर देता है, भरमार कर देता है। तभी राहुल रतन सिंह जी सोचते हैं कि यार अब तो सुंदरता सुनी है, अब क्या करेंगे, उसको देखेंगे। तो राहुल रतन सिंह जी पहुंच गए गंधर्व सेन के पास और बोलते हैं, मैं हूं मेवाड़ का शासक। उस समय मेवाड़ का जो अस्तित्व था वो अपने पीक पे था। मेवाड़ रियासत राजस्थान की अपने आप में सर्वश्रेष्ठ रियासत थी। वहां के राजा सबसे सर्वश्रेष्ठ हुआ करते थे। पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में मेवाड़ मेवाड़ का डंका बजा हुआ था। और जब मेवाड़ मेवाड़ का डंका बजा हुआ था तभी क्या होता है, राघव सॉरी रतन सिंह जी गंधर्व सेन के पास जाते हैं और बोलते हैं, महाराज हम भी कोई कम नहीं है, हम मेवाड़ के क्या है, राजा है, और हमें राहुल रतन सिंह जी बोलते हैं लोग बाग। तभी उनके, अब देखो अतिथि देवो भवे, एक राजा दूसरे राजा के पास जाएगा, दरबार में जाएगा तो राजा का मान मनवार हुई, रंग वंग उछालिया, बहुत सारी मान मनवार होती है। और मान मनवार के बाद में क्या होता है, राहुल रतन सिंह जी एक ऑफर देते हैं कि मुझे क्या करना है, आपकी पुत्री को देखना है और आपकी पुत्री से क्या करना है, विवाह करना है।
तब उनके सामने रानी पद्मावती आती है, जो उस समय राजकुमारी थी, शादी होने के बाद में रानी बनेगी। तो क्या होता है, रावल रतन सिंह जी के समक्ष आती है, समक्ष सामने आती है, और जैसे ही रावल रतन सिंह जी देखते हैं, रावल रतन सिंह जी सोचते हैं कि यार अब तो शादी करके ही जाएंगे। आठ दस महीने उधर ही बैठे रहे, घर जवाई बन के बैठे रहे, शादी हुई नहीं, सगाई हो गई, उससे पहले ही घर जवाई बन के बैठे रहे। उधर मेवाड़ का प्रशासन हिल रहा था, दो ढाई तीन महीने बैठे रहे, उधर मेवाड़ का प्रशासन हिल रहा था, मेवाड़ भी जाना था। नागमती मैसेज पे मैसेज करे जा रही है, व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप करे जा रही है कि मेरे मोती कहाँ हैं, भरतार मेरे बालम मेरे मोती कहाँ हैं। रावल रतन सिंह जी का क्या हो जाता है, रानी पद्मावती से विवाह। क्या हो जाता है, पद्मिनी से विवाह। गए क्यों, नागमती के लिए मोती लाने करके लिए क्या लाए, विश्व सुंदरी को या विश्व सुंदरी से विवाह करके आए। और जब वो वहां आते हैं तो बोला जाता है कि जो रानी पद्मिनी है या रानी पद्मावती है, वाक्य में ही बहुत सुंदर महिला थी, उस समय की विश्व सुंदरी कह सकते हैं हम आपको। तो क्या होता है, रानी पद्मावती जब महल में पहुंचती है तो राहुल रतन सिंह का एक दरबारी होता है ब्राह्मण, और उस ब्राह्मण का नाम क्या था, राघव चेतन। राघव चेतन, कहीं कहीं इनका नाम क्या मिलता है, राघव चैतन्य। और राघव चेतन जो थे वो चरित्रहीन इंसान थे, उनकी नजरें गंदी थी। रानी पद्मावती को देखते ही क्या हो जाता है, मन में लालच उत्पन्न हो जाता है। और इसी लालच उत्पन्न की बात राहुल रतन सिंह जी को पता चल जाती है। तब राहुल रतन सिंह जी उनको बोलते हैं, आप मेरे गुरु हो या आप मेरे दरबार के ब्राह्मण हो, तो ये मेरे नियमों को विरुद्ध होगा कि आपको मैं क्या दूं, मृत्यु दंड की सजा दूं। और मैं एक राजपूत शासक हूं, मैं ऐसा कतई नहीं करूंगा, मैं आपको क्या दूंगा, देश निकाला दूंगा। क्या दूंगा, देश निकाला। और जब भी राघव चैतन्य को देश निकाला दिया गया, तब वो क्या हुए, राजस्थान से, कहने का मतलब मेवाड़ से बाहर चले गए और दिल्ली के जंगलों में चले गए। कहां चले गए, दिल्ली के जंगलों में। कहां आते हैं राघव चैतन्य, दिल्ली के जंगलों में आते हैं। कहां आ जाते हैं, दिल्ली के जंगलों में। कहां आ गए ये, दिल्ली, और इसी दिल्ली के जंगलों में आ गई। राघव चैतन्य थे वो एक प्रकार, एक प्रकार के तांत्रिक थे, डोरा डांडी करने वाले क्या थे, इंसान थे। और जो उनकी बांसुरी बजाने की कला थी वो, वो बहुत ही मधुर बांसुरी बजाते थे। इसलिए वो क्या कर रहे थे, जंगल में बैठ के टेंशन में थे, डिप्रेशन में थे कि यार अब करे क्या, जाए कहां।
अपना तो अस्तित्व भी खत्म हो गया है, रावल रतन सिंह जी ने देश निकाला दे दिया है, कहीं के नहीं रहे, तो जाए तो जाए कहां। और वो अपने जो अभिमान हुआ था राघव चैतन्य का रावल रतन सिंह जी के द्वारा, उसका बदला भी लेना चाहते थे। तो वो पहुंचे जंगलों में, जंगलों में बांसुरी बजा रहे थे। उसी समय अलाउद्दीन खिलजी का सोने का समय था और अलाउद्दीन खिलजी को यह आवाज उसके कानों में पहुंचती है बांसुरी की। तो वो अपने सेनापतियों को और सेना को बोलते हैं कि ये इंसान कौन है, फलाना फलाना जो बांसुरी बजा रहा है, इसको उठा के लेके आ जाओ। सेना जाती है जंगलों में, ढूंढती फिरती है, इधर उधर घूमती है, तभी कौन मिलते हैं? राघव चैतन्य। और राघव चैतन्य को बोलते हैं चलो इधर क्या कर रहे हो, हमारे शहंशाह बुला रहे, हमारे महाराज बुला रहे, आपको शासक बुला रहे, दिल्ली के अलाउद्दीन खिलजी बादशाह बुला रहे, चलो सिकंदर बुला रहे, फलाने फलाने, तो नाम से अपने आप को जाना जाता था वो अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, जंगलों से राघव चैतन्य को बुलाया, जो बांसुरी बजाते थे उसी वजह से आकर्षित हुए और इस आकर्षण की वजह से राघव चैतन्य क्या करते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के पास जाते हैं और अलाउद्दीन खिलजी को बोलते हैं, क्योंकि उनको क्या लेना था, राघव सॉरी राहुल रतन सिंह जी के से बदला लेना था, और बोलते हैं कि मेवाड़ में एक वंश राज कर रहा है और उस वंश का नाम है गुहिल वंश, और इस समय जो शासक है वो है रावल रतन सिंह। तो उन्होंने बोला तो मैं क्या करूं? बोला करना कुछ नहीं है महाराज, क्योंकि इसको पता था कि आदमी है कैसा, आदमी जो अलाउद्दीन खिलजी है वो किस प्रकार का आदमी है। तो बोलता है कि करना आपको कुछ नहीं है, मेवाड़ में जो सबसे महत्वपूर्ण अभी कोई चर्चा में है, अभी कुछ चल रहा है ट्रेंड में, तो वो चल रही है रानी पद्मावती या पद्मावती। उसकी सुंदरता का बखान राघव चैतन्य करता है अलाउद्दीन खिलजी के सामने, और अलाउद्दीन खिलजी को बोलता है कि मेवाड़ में राहुल रतन सिंह जी अभी अभी हाल ही में क्या करके आए, श्रीलंका की गंधर्व सेन की पुत्री जो पद्मिनी है उससे विवाह करके आए हैं और वो बहुत सुंदर है, उसकी सुंदरता का बखान करते हैं। तब अलाउद्दीन खिलजी सोचते हैं कि यार ये सुनने में ही इतनी सुंदर कहानी लग रही है तो एक बार उसको देख लेना चाहिए। चरित्र से तो पहले ही है गया गुजरा इंसान था अलाउद्दीन खिलजी। तो ये क्या करते हैं, <clears throat> Chittorgarh आते हैं और फिर क्या होता है, चित्तौड़गढ़ का युद्ध होता है। देखो ये क्या है, चित्तौड़गढ़ का युद्ध, चित्तौड़गढ़ का युद्ध जिसे मैं बोल सकता हूं मेवाड़ का प्रथम शाखा, मेवाड़ का प्रथम या फर्स्ट शाखा। अरे ये वो शाखा नहीं है अजय देवगन वाला, ये शाखा अलग है। वो शाखा तो ऐसे लिखा जाता है और ये शाखा ये शाखा है।
अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण हुआ। अलाउद्दीन खिलजी जनवरी 1303 में दिल्ली से रवाना हुए और चित्तौड़गढ़ दुर्ग, जो ये है दुर्ग, ये दुर्ग है चित्तौड़गढ़ का, और इस दुर्ग के क्या कर देते हैं, चारों तरफ घेरा डाल देते हैं। कब डाल देते हैं? जनवरी 1303 में। किसने घेरा डाला? तो घेरा डाला अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने डाला? अलाउद्दीन खिलजी ने। कब डाला? जनवरी 1303। इस चित्तौड़गढ़ युद्ध के प्रमुख कारण क्या-क्या बताते हैं इतिहासकार? तो एक प्रमुख कारण बताते हैं। देखो, चित्तौड़गढ़ के दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी के प्रमुख कारण है, युद्ध करने के प्रमुख कारण। पहला कारण क्या है? अलाउद्दीन खिलजी की साम्राज्यवादी, साम्राज्यवादी वे महत्वाकांक्षी, महत्वाकांक्षी नीति। समझे नहीं ना आप तो समझो। अलाउद्दीन खिलजी क्या चाहता था कि पूरा राजस्थान, पूरा विश्व क्या हो, मेरे कदमों में हो। और धीरे धीरे वो क्या कर रहा था, एक एक दुर्ग पर अपना अधिकार कर रहा था। तो इसमें क्या नजर आती है, साम्राज्यवादी और महत्वाकांक्षी नीति, जो क्या है इस युद्ध का प्रथम और प्रमुख कारण माना जाता है। दूसरा कारण क्या है कि जो चित्तौड़गढ़ किला है वो क्या है, दिल्ली से रवाना होंगे, बीच में आएगा चित्तौड़गढ़, आगे आएगा गुजरात, गुजरात के बाद में क्या आएगा मालवा, मालवा के बाद में दक्षिण भारत का रास्ता था ये। तो बीच में क्या है, चित्तौड़गढ़ का किला है, चित्तौड़गढ़ किला। अगर दिल्ली से रवाना है होना है, गुजरात जाना है, तो बीच में कहां रुकना पड़ेगा, चित्तौड़गढ़ आएगा। तो क्या कर लेते हैं, चित्तौड़गढ़ पर अधिकार कर लेते हैं, ताकि ये क्या हो जाए, अपना एक प्रमुख निवास स्थान हो जाए। तो दूसरा कारण यह था कि दिल्ली से जाना कहां है, गुजरात, मालवा और दक्षिण भारत जाना है, तो बीच में क्या आएगा, चित्तौड़गढ़ का दुर्ग आएगा, चित्तौड़गढ़ आएगा। उसी चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर क्या कर लेते हैं, अधिकार कर लेते हैं, ताकि इन फ्यूचर या आगामी टाइम में क्या हो, अपनी सेना की सहूलियत के लिए और अपने महत्वाकांक्षी व साम्राज्यवादी नीति के लिए उन्होंने ऐसा किया। तो इतिहासकार दूसरा कारण क्या मानते हैं कि जो चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है वो दिल्ली, गुजरात, मालवा और दक्षिण भारत के बीच स्थित था, या जब भी निकलना होता था तो वो बीच रास्ते में आता था। ठीक है, देखो तीसरा कारण इतिहासकार क्या मानते हैं, पद्मिनी की सुंदरता की सुंदरता पर अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी का मोहित होना, मोहित होना, या मैं फिर इसको ऐसे बोल सकता हूं, आकर्षित होना। क्या होना, आकर्षित होना।
ये तीन महत्वपूर्ण कारण थे इस युद्ध के। युद्ध प्रारंभ कब होता है? युद्ध प्रारंभ होता है जनवरी 1303 को। अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली से रवाना हुए, दिल्ली आ गए, सॉरी मेवाड़ आ गए, चित्तौड़गढ़ आ गए। चित्तौड़गढ़ का क्या कर दिया? घेरा डाल दिया, चारों तरफ सेना ही सेना कर दी। जहां देखे अलाउद्दीन खिलजी के टी शर्ट पहने हुए सेना ही सेना थी चारों तरफ। अब यह दुर्ग, तो दुर्ग के अंदर क्या थी? कहा जाता है कि यह दुर्ग क्या है? सबसे बड़ा राजस्थान का आवासीय किला है, आवासीय किला। अब मैं आवासीय किले को लिविंग फोर्ट बोल सकता हूं। तो अगर क्वेश्चन आए कि राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कौन सा है या आवासीय किला कौन सा है, तो कौन सा है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग, क्योंकि इसमें करीब करीब एक लाख जनसंख्या निवास करती थी। एक लाख जनसंख्या क्या करती थी? निवास। अब एक लाख जनसंख्या पूरे मेवाड़ की लगभग लगभग पिचहत्तर परसेंट जनसंख्या तो पूरे इस चित्तौड़गढ़ दुर्ग में ही है। तो क्या हुआ? आवासीय किला हुआ। आठ महीने तक यह घेरा डाल के बैठता है। कितने महीने तक? आठ महीने तक। कितने महीने तक? आठ महीने। देखो जनवरी तेरह सौ तीन को क्या डाला? घेरा डाला। अगस्त तेरह सौ तीन, कितने महीने हो गए? आठ महीने। आठ महीने क्या डाल के बैठता है? घेरा डाल के बैठता है। और जब आठ महीने ये घेरा डाल के बैठता है, सुनना मेरी बात को, इधर ध्यान देना, आठ महीने घेरा डाल के बैठता है तो उधर दिल्ली के प्रशासन में हलचल होगी कि नहीं होगी रे? कोई आदमी अपने काम काज को छोड़कर दूसरों की लुगाइयों के पीछे पड़ा हुआ है, आठ महीने तक छोड़ ही दिया, दिल्ली को छोड़ ही दिया, दिल्ली की तरफ देखा ही नहीं, तो वहां तो उसका प्रशासन हिलेगा कि नहीं हिलेगा? तो दिल्ली के प्रशासन में क्या हुई? कठिनाइयां आने लगी, युद्ध की आशंकाएं होने लगी। तब वहां से पैगाम आए, वहां से मैसेज आए कि फलान जी, अलाउद्दीन खिलजी साहब, दिल्ली को तो देख लो, आप तो चित्तौड़ को आठ महीने तक जीत ही नहीं पाए। तब अलाउद्दीन खिलजी सोचता है, रे यार, इस एक दुर्ग के चक्कर में, इस रानी पद्मावती के चक्कर में, जिसकी कथा सुनी है, सुनने में ही आठ महीने गुजार दिए, तो एक बार देख तो ले, अब आते आते कुछ तो करे। और बाकी राहुल रतन सिंह का तो पता नहीं, पता नहीं का कितने दिनों तक ये अंदर अपनी जनसंख्या को लेके बैठा रहेगा, पता नहीं कितना इसके पास धन है, खाने की तो जितने भी वस्तु है, सामग्रियां है, कितना भंडार है उसका। राहुल रतन सिंह ये चाहते थे कि कुछ भी हो जाए, पगों में नहीं गिरूंगा या पैरों में नहीं गिरूंगा। अलाउद्दीन खिलजी उस प्रशासन को देखते हुए रावल रतन सिंह को क्या भिजवाते हैं? एक पैगाम भिजवाते हैं। कौन भिजवाता है? अलाउद्दीन खिलजी। क्या आया? पैगाम आया। किसने भिजवाया? अलाउद्दीन खिलजी ने। एक मैसेज भिजवाया दुर्ग के अंदर रावल रतन सिंह जी के पास कि भाई साहब मुझे युद्ध वुद्ध नहीं करना है, युद्ध करता तो आठ महीने में कर लेता। गोलियां देना स्टार्ट करी और बोला मुझे कुछ नहीं करना है, बैठ के बात करते हैं। तब रावल रतन सिंह जी ने सोचा कि यार एक जो काम युद्ध से हो रहा है उसमें बहुत माल और जन की हानि होगी, धन और जन दोनों जाएगा, इससे अच्छा ये बात करने में ही राजी है तो हम बात करके अगर किसी बात को खत्म करें या युद्ध की जो युद्ध होगा वो बात से टला जा रहा है तो हम क्या करते हैं, बात करके मसले को यहीं खत्म कर देते हैं। तभी अलाउद्दीन खिलजी अंदर आया। रावल रतन सिंह जी ने बोल दिया चलो ठीक है आ जाओ। दो चार सेनापति को भेजा कि राहुल भाई राजस्थान के जो राजा थे या राजस्थान में रिवाज है अतिथि देवो भवे। हिंदुओं का रिवाज क्या है? अतिथि देवो भवे। अतिथि क्या है? हमारे भगवान है। और जैसे ही रावल रतन सिंह के दरबार में कौन पहुंचता है? अलाउद्दीन खिलजी पहुंचते हैं। एक कमरा जो सुरक्षित स्थान था वहां पे बिठाया गया और अलाउद्दीन खिलजी निहत्था आया था, अपने पास हथियार वथियार कुछ नहीं लेके आया था, क्योंकि उसने पहले ही सोच लिया था कि मुझे करना क्या है। उसकी जो कूटनीति थी वो पहले उसके दिमाग में चल रही थी। रावल रतन सिंह जी और अलाउद्दीन खिलजी का क्या होता है, आमना सामना हुआ। एक कमरे में बैठे दोनों, सलाह मशवरा हो रही थी, दोनों बैठे। तभी रावल रतन सिंह जी और अलाउद्दीन सिंह, अलाउद्दीन जो खिलजी है वो बैठे थे। अलाउद्दीन खिलजी ने बोला कि यार चलो यार पेक से एक तो बनवा लेते हैं, क्योंकि ये तो मदिरा वदिरा का सेवन करते ही थे। कौन? अलाउद्दीन खिलजी वगैरह ये। तब रावल रतन सिंह जी ने बोला चलो यार अब तूने इतना ही बोल दिया तो कर ही लेते हैं। जबकि क्या थी अलाउद्दीन खिलजी की कौन सी नीति थी? कूटनीति। किसके प्रति? चित्तौड़गढ़, पद्मिनी और रावल रतन सिंह के प्रति। और तब ये एक गाना पेश करता है कि इनके समक्ष, रावल रतन सिंह जी के समक्ष, कि मारा गुहिल सरदार तोड़ो तोड़ो लेवो। तब ये तोड़ा तोड़ा लेते हैं और ये अलाउद्दीन खिलजी जब नशे में हो जाता है तो बोलता है कि भाई साहब मुझे कुछ नहीं करना है, मैं चित्तौड़ छोड़ के चला जाऊंगा, अपनी सेना को लेके चला जाऊंगा, आप कुछ मत करो, आप मुझे रानी पद्मिनी को क्या कर दो, एक बार दिखा दो, उसका नजर मतलब उनकी नजर मेरे जो उनके पेश पर मेरी नजर डालने दो, बाकी मैं यहां से चला जाऊंगा। तब रावल रतन सिंह जी बोलते हैं कि ये कतई संभव नहीं है, ये तो तू मेरे दरबार में बैठा है, बाकी यही बात तू बाहर कर लेता, दुर्ग से बाहर या किले से बाहर कर लेता तो तेरी जो धड़ है वो तेरा सिर है ना वो धड़ से अलग होता है।
क्यों होता है? क्योंकि आज भी राजस्थान के ग्रामीण अंचल और शहरी अंचल में जितनी भी महिला है लगभग लगभग घूंघट प्रथा होती है, घूंघट प्रथा करके रहती है। तो उस टाइम सोचो वो घूंघट प्रथा कितनी प्रचलन में रही होगी। आज भी आप ग्रामीण अंचल में जाओगे, ग्रामीण अंचल को देखोगे तो वहां की जो महिलाएं हैं वो क्या है, घूंघट में रहती है। तो वहां जो पद्मिनी है, पद्मिनी का चेहरा दिखाना ये अच्छी बात थोड़ी है। रावल रतन सिंह जी को शोभा ही नहीं देती। तब रावल रतन सिंह जी ने इनकार कर दिया। फिर दरबारियों के समझाने पर रावल रतन सिंह जी ने सोचा, यार अगर एक झलक से ही युद्ध को टाला जा सकता है तो मैं ऐसा करने को तैयार हूं। रानी पद्मा, पद्मावती थी, उससे पूछा रावल रतन सिंह जी ने, तो बोला कि चेहरा तो नहीं दिखाऊंगी, बाकी कांच वगैरह या पानी में मैं क्या दिखा सकती हूँ, अपना चेहरा दिखा सकती हूँ। और तभी क्या हुआ, एक कुंड तैयार किया गया, बिल्कुल पारदर्शिता के साथ, बिल्कुल साफ पानी से क्या किया गया, कुंड तैयार किया गया। इधर सीढ़ियों से उतर के कौन आएगी, रानी पद्मावती आएगी। ये सीढ़ियां हैं, पद्मिनी आएगी और उसका चेहरा क्या आप जल में देख लेना। इधर क्या था, अलाउद्दीन खिलजी खड़ा था। यह कौन है, अलाउद्दीन खिलजी। अब ये खड़े खड़े क्या देखना है, पानी में देखना है, किसको देखना है, पद्मिनी को देखना है। जबकि उसकी कहानी राघव चैतन्य की मुख जबानी सुन के वो आठ महीने तक अपना प्रशासन छोड़ के लोगों की लुगाइयों के पीछे या आठ महीने तक राजपाट छोड़ के इधर आ गया, वो देखने के बाद में जाएगा क्या? और जैसे ही देखा तो वाक्य में सुंदर थी, विश्व सुंदरी थी। तब क्या बोलता है मन ही मन में कि अब इनको छोड़ के यहां से जाना मेरी मूर्खता होगी। क्या होगी, रानी पद्मावती को यहां से छोड़ के जाना मेरी क्या होगी, मूर्खता होगी। अब खुद ऐसा उसकी पुत्री फिरोजा, वो किसी दूसरे के चक्कर में, उसकी वाइफ जो चिमना बेगम थी उसका बॉयफ्रेंड कोई और, तो खुद वो ऐसा पूरा परिवार क्या था, गनचक्कर था। क्या था, गनचक्कर था। तो अलाउद्दीन खिलजी जब उसकी तस्वीर देखता है इस जल में प्रतिबिंब देखता है, तब क्या सोचता है कि अब रानी पद्मावती को यहां से छोड़ के जाना मेरी क्या होगी, मूर्खता होगी। दूसरी बात, आठ महीने तक इन्हीं के पीछे उनकी सुंदरता का जो मैंने वकान सुना था उसी के पीछे मैं यहां बैठा हूं, तो अब मैं नहीं जाऊंगा। मन ही मन यह सोचता है और कहां निकल जाता है, बाहर निकल जाता है। तब बोलता है कि यार चलो राहुल रतन सिंह जी छोड़ के तो आ जाओ, मैं तो मेरी सेना लेके जा रहा हूं, मैंने देख लिया, आपने बोला, मैंने बोला यह शर्त है, आपने मान ली, मैं छोड़ के चला जा रहा हूं, युद्ध वुद्ध कुछ नहीं करेंगे। विश्वास में आ गए कौन, राहुल रतन सिंह जी। कौन आ गए, राहुल रतन सिंह जी। ये सात द्वार है।
कितने द्वार? सात द्वार। किसके? चित्तौड़गढ़ किले के। पहले दरवाजे पे आया, कुछ नहीं बोला, बातें कर रहा था, इधर ही भी गोलियां दे रहा था, तीसरे पे भी गोलियां दे रहा था, चौथे पे भी गोलियां दे रहा था, हाई हेलो कर रहा था, पांचवें तक, सॉरी छठे तक आता आते गोलियां दे रहा था, सातवां जो अंतिम दरवाजा था वहां तक आया और क्या कर दिया, रावल रतन सिंह को धक्का देके क्या कर दिया, दुर्ग से नीचे गिरा दिया, धक्का दे दिया। कूटनीति थी ना, सोच तो पहले लिया था। जब धक्का देता है तो वो अलाउद्दीन खिलजी की सेना क्या करती है, रावल रतन सिंह जी को किडनैप करके क्या लेके चली गई, दिल्ली लेके चली गई। दिल्ली क्या कर दिया, किडनैप कर दिया। मैं इसको अपहरण बोल सकता हूं। क्या कर लिया, अपहरण कर लिया और बंदी बना के कहां ले गए, चले गए, दिल्ली लेके चले गए। और वापस एक एक्सचेंज ऑफर निकाला। तो ये अभी एक्सचेंज ऑफर चल रहे हैं ना, वो उसी टाइम से एक्सचेंज ऑफर किसने निकाला था, अलाउद्दीन खिलजी ने निकाला था। और बोला था कि रानी पद्मावती को दे जो, दे दो, दे जाओ और क्या ले जाओ, रावल रतन सिंह को ले जाओ। यह बात रानी पद्मावती को पता चलती है कि मेरे भरतार का क्या हो गया है, किडनैप हो गया है, अब मुझे क्या करना है, उनको बचाना है। इनका किडनैप हो गया है रावल रतन सिंह जी का। क्या हुआ, रावल रतन सिंह का क्या हो गया, किडनैप हो गया। कहां चले लेके चले गए अलाउद्दीन खिलजी, दिल्ली। और एक एक्सचेंज ऑफर निकाला कि कुछ मत करो, अगर रावल रतन सिंह जिंदा चाहिए, सुरक्षित चाहिए, बिना टूटा फूटा चाहिए, तो रानी पद्मावती को क्या कर दो, हमारे हवाले कर दो। ये उस टाइम का अमरीश पुरी था। और क्या होता है, रावल रतन सिंह तो बंदी बना के यहां रहते हैं और अलाउद्दीन खिलजी का यह पैगाम आता है जब चित्तौड़, तब रानी पद्मावती ने सोचा कि मैं अकेली नहीं आऊंगी, आऊंगी तो क्या करूंगी, सोलह सौ रानियों को साथ लेके आऊंगी। सोलह सौ क्या करूंगी, सोलह सौ रानियों को साथ लेके आऊंगी। तब अलाउद्दीन खिलजी ने सोचा कि यार एक के बदले सोलह सौ आ रही है, आने दो, एक के बदले क्या आ रही है, सोलह सौ आ रही है, आने दो। क्या किया, क्या हुआ, अलाउद्दीन खिलजी ने बोल दिया चलो ठीक है आ जाओ। तब क्या होती है, सोलह सौ पालकियां तैयार होती है। अरबी टाइम कोई गाड़ियां घोड़ा थोड़ी है, अभी टाइम तो पालकियां ही। भाई अगर रानी महारानी को जाना है तो कहां किस पे बैठ के जाएगी, पालकियों पे बैठ के जाएगी। अब प्रत्येक पालकी में क्या होता है, एक एक मुस्टंड बिठा दिए जाते हैं। अब एक पालकी को कम से कम छह आदमी उठाएंगे और एक अंदर, एक दो अंदर बैठे तो कितने हो गए, सात आठ आदमी एक पालकी। बात क्या हुई थी कि सोलह सौ रानी आएगी, जबकि ये सारे क्या है, स्त्रियों के भेष में है, सोलह सौ के सोलह सौ। और क्या होता है, ये सारी की सारी जितनी भी सोलह सौ रानियां थी वो क्या करती है, इस पालकियों में बैठ के, रानियां थी नहीं एक्चुअली में, थी कौन, थे कौन, मुस्टंडे थे। पालकियों में बैठ के चले जाते हैं दिल्ली। दिल्ली जाने के बाद में रानी पद्मावती जो एक पालकी में बैठी थी वो अलाउद्दीन खिलजी को बोलती है कि साहब अब आ तो गई मैं, कुछ नहीं करना है, एक बार मैं घंटे दो घंटे रावल रतन सिंह जी से बात कर लूं, फिर रहना तो मुझे यहीं दिल्ली रहना है, भाई एक्सचेंज में आई हूं ना मैं तो, तो बात कर लेती हूं। तो रानी पद्मावती है ना, रानी पद्मिनी, वो जब श्रीलंका से यहां आई थी विवाह करके, तो दो सेनापतियों को साथ लेकर आई थी। एक सेनापति का नाम है गोरा और एक सेनापति का नाम है बादल। बादल था रानी पद्मिनी का ब्रदर और गोरा था उसका अंकल, चाचा। गोरा कौन था? रानी पद्मिनी का अंकल, जबकि बादल कौन था? रानी पद्मिनी का भाई। रानी पद्मिनी ने उन दोनों चाचा भतीजों के साथ क्या कर ली थी, पहले गुप्तगू एक योजना बना ली थी कि एक दो घंटे में मिलूंगी, एक दो घंटे में योजना पलट जाएगी और क्या कर लेंगे, राहुल रतन सिंह जी को वहां से छुड़ा लेंगे। राहुल, जब ये बोलते हैं कि एक दो घंटे मुझे राहुल रतन सिंह जी के साथ बिताने हैं या उनसे बात करनी है, मुलाकात करनी है, काफी टाइम हो गया, आपने तो किडनैप कर लिया है और नई नई शादी और हुई है, तब क्या हुआ, अलाउद्दीन खिलजी ने क्या बोला, चलो कोई नहीं, एक दो घंटे की तो बात है, बाकी तो रहना दिल्ली में ही है। जैसे कूटनीति का प्रयोग अलाउद्दीन खिलजी ने राहुल रतन सिंह जी को किडनैप करने में किया था, उसी प्रकार पद्मिनी ने अपना दिमाग लगाया, पढ़ी लिखी थी महिला, दिमाग लगाया और बोली कि करना क्या है, तो कुछ ऐसा करे ताकि राहुल रतन सिंह जी क्या क्या हो जाए, वहां से बरी हो जाए, उनको निष्पक्ष में वहां से निकाल के लेके आ जाऊं, सुरक्षित निकाल के लेके आ जाऊं। अभी तक ठोका पिंदा तो कुछ उसने वैसे नहीं किया था। तब क्या होता है, गोरा बादल और पद्मिनी के साथ तीनों ने योजना बनाई और तीनों योजना बना के क्या करते हैं, राहुल रतन सिंह जी को वहां से छुड़ा के चित्तौड़गढ़ लेके आ जाते हैं। अब चित्तौड़गढ़ लेके आ गए तो अलाउद्दीन खिलजी इस ये जो अपमान था या बेइज्जती थी उसको सहन कर पाएगा क्या, बदनामी को सहन नहीं करेगा ना। तब उसने क्या किया, कब तब तब कब, अगस्त 1303। अगर डेट पूछ ले तो आप बता देना 25 अगस्त, अगर उधर पूछ ले तो लिख देना 28 जनवरी। 28 जनवरी 1303 को घेरा डालता है, ठीक है, 28 जनवरी याद रखना। और यह कितनी अगस्त, 25 अगस्त 1303 को क्या होता है, चित्तौड़ का प्रथम साका होता है। और साके में दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है, एक होता है केसरिया, कौन सा रिया, केसरिया, बालम आहोनी पधारो मारे देश, केसरिया। जबकि दूसरा क्या होता है, जोहर, कौन सा हर, जोहर। जोहर कौन करती है, महिलाएं करती है।
महिला, अब महिला हो तो रानियां तो महिला ही होगी, तो मैं लिख सकता हूं रानियां करती है। अब केसरिया कौन करेगी? केसरिया करेंगे राजा महाराजा या सेनापति, पुरुष लोग करेंगे। ठीक है भाइयों बहनों, तो इस युद्ध में केसरिया किसने किया था? केसरिया किया था रावल रतन सिंह ने। बोला कि अब तो मर जाना ही अच्छा है, कुट कुट के कितने दिन जिए, या तो मरेंगे या मारेंगे। इसी नीति से केसरिया होता है, युद्ध ऐसी नीति से लड़ा जाता है। 1303 तो क्या था? चित्तौड़ या मेवाड़ का प्रथम शाखा, प्रथम शाखा झलक दिखला जा, यहां दिखी झलक केसरिया जोहर। केसरिया किसने किया? रावल रतन सिंह जी ने किया। दो सेनापति और थे, दो सेनापति का नाम हमें चर्चा की थी हमने, एक थे गोरा, एक थे बादल। गोरा और बादल। और इधर महिलाओं, कितनी महिलाओं के साथ? 1600 महिलाओं के साथ। किसने जोहर किए? पद्मिनी ने जोहर किए। कितनी रानियां हुई रे भाइयों? 1600 रानियों के साथ। ध्यान रखना, केसरिया किसने किया? राहुल रतन सिंह जी ने किया। केसरी साके में कितनी चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं भाइयों? दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है, एक होता है केसरिया, एक होता है जोहर। केसरिया करते हैं पुरुष लोग, तो पहला केसरिया किसने किया? राहुल रतन सिंह जी, गोरा और बादल ने। जबकि महिलाएं क्या करेगी? जोहर करेगी, अग्निकुंड तैयार करेगी, या तो या देखो जोहर भी दो प्रकार, दो तीन प्रकार के हो सकते हैं भाई। अग्नि जोहर भी होता है कि खुद को क्या कर दो, अग्नि के हवाले कर दो। जब भी कोई मुस्लिम शासक या दूसरा शासक आक्रमण करेगा, जीत जाएगा, तो उस समय क्या होता था, वैसे तो उनका दिमाग था वैसे ही खराब था, तो करते क्या थे, महिलाओं के साथ दुष्कर्म ही करते थे, दुर्व्यवहार करते थे। इसलिए महिला क्या करती, अपने स्वाभिमान के लिए, किसके लिए? अपने स्वाभिमान के लिए मर जाना मंजूर है, बाकी अपने साथ कोई छेड़खानी नहीं करवाएंगे। इसी चक्कर में क्या होता है, जोहर होता है, अग्नि जोहर भी हो सकता है, जल जोहर भी हो सकता है। पूछ ले कि जल जोहर कब हुआ रे भाइयों, बता देना 1301 में हुआ था। किसके समय हुआ था? रणथंभौर में होता है। कौन करता है? हमीर की पत्नी करती है। किसकी वजह से करती है? इसी नाजोगे की वजह से करती है, अलाउद्दीन खिलजी की वजह से। अलाउद्दीन खिलजी की वजह से। मैं महान इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि ये महान वाला इसका काम ही नहीं था। आप बोलोगे कि इस अलाउद्दीन खिलजी को तो सिकंदर की उपाधि थी, संसार के रक्षक की उपाधि थी, या फिर भगवान या ईश्वर की छाया की उपाधि थी, फिर इतने अपशब्द कैसे प्रयोग हो रहे हैं? तो इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आपको लग रहा है कहीं पे भी इसने अच्छे काम किए होंगे।
अच्छे काम तो नहीं किए। देखो सेनापति कौन था? एक था गोरा, एक था बादल, और केसरिया करने में तीन लोग शामिल थे। राहुल रतन सिंह जी वहां के शासक थे। महिला कितनी थी? 1600 प्लस एक रानी कौन थी? पद्मिनी। क्या करती है? अग्निकुंड तैयार करती है और अग्नि में क्या कर देती है? खुद को अर्पण कर देती है, जला देती है और भस्म हो जाते हैं। इसे क्या कहते हैं? अग्नि जौहर। तो क्या है? राजस्थान सॉरी मेवाड़ का प्रथम शाखा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आती है। 25 अगस्त, 25 अगस्त 1303 मेवाड़ का साका। और मेवाड़ का कौन सा साका? पष्ट साका। इस बात का भी ध्यान रख लेना, साका कैसा है? पष्ट साका। जबकि राजस्थान का प्रथम साका कौन सा है? रणथंभौर का साका है। हुआ कब था? 1303 में होता है। ठीक है, 13 जुलाई 1303 में वो साका होता है, अलाउद्दीन खिलजी की वजह से ही होता है। देखो ये सारी जो कहानी है ना कि भाई पद्मिनी की ये जितनी भी कहानी है ना, ये कहां से उठाई गई है? हूबहू पद्मावत से उठाई गई है। कहां से उठाई गई है? पद्मावत ग्रंथ से। कौन से ग्रंथ से? पद्मावत ग्रंथ से। देखो और एक तरफ क्या होता है, चित्तौड़ का साका जो 1303 अलाउद्दीन खिलजी आता है, उस समय अगर क्वेश्चन पूछ ले कि अलाउद्दीन खिलजी के साथ इतिहासकार कौन आया था, इतिहासकार कौन आया था? इतिहासकार आए थे अमीर खुसरो। कौन से खुसरो? अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग के क्या है? साक्ष्य हैं। प्रमाणित साक्ष्य कौन है भाई? वही युद्ध में थे। कौन थे? अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ये वही है जिसने क्या किया? सितार का आविष्कार किया। सितार का जनक कहा जाता है। इन्हें कवाली का जनक भी कहा जाता है। किसका जनक? कवाली का जनक। और इन्हीं अमीर खुसरो को क्या कहा जाता है? गजल का जनक। इनका जनक गजल का जनक। जानते हो कवाली क्या होती है? <clears throat> कवाली क्या होती है जानते हो क्या? आपने कवाली सुनी नहीं होगी, आपने तो यही सुना होगा, कमर तेरी लेफ्ट राइट हाल ले, भाई यही गाने सुने होंगे आपने। गजल क्या होती है, कवाली क्या होती है, आपने सुने ही क्या? नहीं सुने? अभी सुनाते हैं, देखो पद्मावत ग्रंथ जो 1540 में क्या होता है, लिखित या ग्रंथ लिखित होता है। इसको लिखने वाले कौन थे? रचित होता है या लिखित होता है। इसके जो रचनाकार या रचयिता थे, लेखक थे, वो कौन थे? मलिक मोहम्मद जायसी। मलिक मोहम्मद जायसी ये किसके दरबारी कवि थे रे या इतिहासकार थे रे साथियों? तो ये थे शेरशाह सूरी के। इनके समय ग्रंथ लिखित या रचित होता है तो शेरशाह सूरी के समय होता है। कब होता है? 1540 में होता है। अगर भाषा पूछ ले कि पद्मावत ग्रंथ की भाषा कौन सी है, पूछी गई थी सेकंड ग्रेड पेपर में, इसलिए बताया जा रहा है कौन सी भाषा है, अवधी भाषा है।
कौन सी भाषा है? अवधी भाषा का यह ग्रंथ है। ग्रंथ का नाम क्या? पद्मावत ग्रंथ। लेखक कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। किन के समय? शेरशाह सूरी के समय 1540 में। अब देखो साका होता है 1303 में, ग्रंथ लिखा जाता है 1540 में। कहने का मतलब सीधे सीधे दो सौ अड़तीस सैंतीस साल पहले की बाद की बात बता रहे हैं इस ग्रंथ में। तो इस ग्रंथ में कुछ तो चमका हुआ ही होगा ना भाई, हेजटिज बात थोड़ी लिखी हुई है, कुछ तो किंतु परंतु होगा ग्रंथ में, तो लेखक कुछ तो रोचक तथ्य बनाएंगे ना इसमें। इस ग्रंथ के अकॉर्डिंग ये सारी कहानी पेश की हुई है। जो पद्मावत सिंहलदीप की राजकुमारी थी, वो जितनी भी कहानी हमने समझी वो इसी ग्रंथ से उठाई गई है। और ये जो ग्रंथ है ना साथियों, किसने लिखा था? मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा था। और इस ग्रंथ में उन्होंने यह लिखा था कि इस कहानी को, कौन सी कहानी को? रानी पद्मिनी की जो कहानी है ना उसको, वही इंसान इस कहानी को समझ पाएगा जिसने प्रेम को समझा हो। तो प्यार या लवेरिया को समझ पाएगा वही क्या कर पाएगा, पद्मिनी की ये जो कहानी है ना उसको समझ पाएगा। इस बात के अगर देखो कथन में अगर कथन बना के अगर एग्जामिनर सवाल पूछ ले कौन से ग्रंथ के बारे में यह कहा गया है कि इस कहानी या इस ग्रंथ की इस, इन बातों को वही समझ पाएगा जिसने प्यार को समझा हो, तो ग्रंथ कौन सा है? पद्मावत। लिखने वाले कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। भाई बात तो क्लियर है। लिखा कब गया था? 1540 में। अब भाषा कौन सी है? अवधी। लेखक कौन से है? मलिक मोहम्मद जायसी। पूछ ले कि किन के समय लिखा हो, तो शेरशाह सूरी के समय। संबंधित किससे? भाई पद्मावत ग्रंथ तो पद्मिनी की कहानी से संबंधित होता है, रावल रतन सिंह की कहानी इसी में होगी। इधर देखो अमीर खुसरो थे ना, वो क्या थे? इस जो युद्ध के साक्षी हैं। हुबहू अपनी आंखों से क्या देखा? युद्ध देखा, तो जो देखेंगे वही लिखेंगे, ठीक है। देखो अमीर खुसरो ने क्या किया था, एक तो सितार, एक बात अंतर होता रहे, सितार के क्या थे? जनक थे, एक कवाली के जनक थे और एक गजल के जनक थे। अब गजल कवाली आपने कभी सुनी नहीं, और सुनता कौन है इसको? जो सुनता है वो विद्वान है अपने आप में। बड़ी देर ये बड़े पेशेंस के साथ सुना जाता है। और आपको सुनना है 5 या 6 मिनट के गाने, कमर तेरी लेफ्ट राइट हाल ले, ऐसे कुछ गाने सुनने हैं, जानूड़ी मिल गई रे, भिलवाड़ा मिल गई रे, ऐसे गाने आपको सुनने हैं। जबकि कवाली में क्या होता है, कवाली होती क्या है, देखो एक फिल्म है, फिल्म का नाम है धड़कन। फिल्म का नाम क्या है? धड़कन। हीरो कौन है? एक तो है अक्षय कुमार, एक कौन है? सुनील शेट्टी, और हीरोइन कौन है या हीरोइन कौन है? शिल्पा शेट्टी। उसमें गाना गाया जाता है कादिर खान के द्वारा। कौन से खान के द्वारा? कादिर खान के द्वारा। कादिर खान एक गाना गाते हैं घुटनों के बल बैठ के। कवाली गाई कैसे जाती है देखो।
पूछेंगे आपको कवाली में होता है क्या है, कवाली गाई जाती है, गायक होता है ना गायक, वो क्या करेगा, घुटने के बल बैठेगा। किसके बल बैठेगा? घुटने के बल बैठेगा। होता क्या है, मुगल लोग होते हैं ना, मुस्लिम या मुगल लोग, वो अपने भगवान या ईश्वर को खुश करने के लिए ये कवाली का प्रयोग करते हैं, ईश्वर को खुश करने के लिए। और हम क्या करते हैं, हम तो भाई आरती करते हैं ना भगवान को खुश करने के लिए, हिंदू लोग। उसी प्रकार जो मुस्लिम लोग होते हैं ना, अगर भगवान को खुश करना है तो क्या करना पड़ेगा, कवाली गा दो। गायक कैसे गाएगा, घुटने के पल बैठेगा, ठीक है। और क्या करते हैं मुगल लोग अपने ईश्वर या अपने भगवान या अपने अल्लाह को क्या करते हैं, खुश करने के लिए कवाली का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब कादिर खान ने कौन सा गाना गाया था? भाई कादिर खान उस फिल्म के अकॉर्डिंग वो गाना था कि दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का दिल दीवाना लगता है, कहनाइयों की सदा कह रही है, खुशी की मुबारक घड़ी आ गई है। वो एक गाना है, आप सुनना अच्छे से, सात आठ मिनट का गाना है, वो गाना नहीं है, वो कवाली है। कादिर खान क्या कर रहे हैं उसमें, घुटने के बल बैठ के गाना गा रहे हैं। अब ये दूल्हे का चेहरा सुहाना कब लगता है, जब दूल्हा बनता है तभी लगता है, ठीक है। ये तो हो गई अपनी कवाली। अब देखो गजल, आपसे पूछेंगे कि भाई गजल के आविष्कारक कौन है या कवाली के सितार के आविष्कारक कौन है। पहेलियों के, पहेलियां होती है ना, पहेलियां सुझाई जाती है, तो उनके आविष्कारक कौन है, वो अमीर खुसरो है। और अमीर खुसरो ही क्या थे, चित्तौड़गढ़ का जो शाखा होता है तेरह सौ तीन में, उसके प्रमाणित साक्षी हैं, उस युद्ध में मौजूद थे वो। और उनकी एक रचना है खजाइन उल फुतुल। खजाइन उल फुतुल में सारी इन बातों का, इस युद्ध का वर्णन किया हुआ है। जबकि पद्मावत में क्या किया हुआ है भाई, वो तो रोचक देती है ना। देखो गजल, कौन सी जल, गज अल। गजल क्या कहती है, गजल कहती है कि मुझे वही सुनेगा जिसमें क्या होगा, धैर्य होगा। और आपा आदमिया उतावल वाला, भाई नेटा तो है ही कौन ही नहीं आपा ने। तो देखो गजल के राजस्थान में अगर पूछ ले कि गजल के एक क्वेश्चन आया था पहले, जगजीत या जगदीप, जगजीत या जगमोहन, इनका दूसरा नाम मिलता है जगमोहन, जगमोहन सिंह। जगमोहन सिंह क्या है, राजस्थान के गजल गायक है, या जगजीत सिंह भी आ सकता है। इनका जन्म होता है उन्नीस सौ इकतालीस में, इनकी मृत्यु होती है दो हज़ार ग्यारह में। कहने का मतलब साठ साल क्या था इनका जीवन काल था। जन्म अगर पूछ ले कि इनका निवास स्थान या इनका संबंध कौन से राजस्थान के कौन से जिले से है, आप सीधे सीधे बताना। Vedant Classes हिस्ट्री के साथ साथ फैक्ट भी बढ़ाती है, ठीक है। तो देखो जगजीत सिंह है ना, वो गंगानगर के निवासी थे। कहाँ के, कौन सा नगर, गंगानगर। अब अगर आपके किस्मत अच्छे रहे, हमारे किस्मत अच्छे रहे तो गंगानगर आएगा। अब आपके किस्मत अच्छे नहीं रहे, हमारे किस्मत अच्छे रहे, क्योंकि हम तो बताएंगे कौन सा आएगा, तो क्या आएगा फिर बीकानेर।
क्या आएगा? बीकानेर। बीकानेर से भी क्या हुआ था? जन्म होता है गंगानगर में, लालन पालन का होता है बीकानेर में। घर वाले कहाँ जाता है? बीकानेर। इकतालीस में क्या होता है? जन्म उन्नीस सौ इकतालीस में, जबकि 2011 में क्या होती है? इनकी मृत्यु होती है। 2003 में क्या होता है इनको? 2003 में भारत सरकार क्या करती है? पद्म भूषण पुरस्कार से क्या करती है? नवाजती है इनको। इनको जगजीत सिंह को। थे कौन? गजल गायक थे। कहां के थे? राजस्थान के थे। दूसरा नाम क्या है? जगमोहन सिंह। इन बातों का आपको क्या रखना है? ध्यान रखना है। कवाली क्या होती है, गजल क्या होती है, पहेलियां क्या होती है, सितार क्या होते हैं, जनक कौन है, मौजूद कौन थे, ये सारी की सारी चर्चा है ना वो हमने कर ली। अब देखो, तो अलाउद्दीन खिलजी युद्ध पर, सॉरी चित्तौड़गढ़ किले पर क्या कर लेता है? अधिकार कर लेता है तेरह सौ तीन, अगस्त तेरह सौ तीन में। तब क्या करते हैं, उसका पुत्र होता है खिर्ज खां। कौन सा खां? खिर्ज खां। और खिर्ज खां को यह दुर्ग सौंप जाता है चित्तौड़गढ़ का किला, और इस किले का नाम क्या कर देता है? चित्तौड़गढ़ का किला। देखो यह है चित्तौड़गढ़ का किला। ये पुत्र किसका है? अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया? इसका नाम खिरजाबाद रख दिया। कौन सा बाद? खिरजाबाद। इस बात का ध्यान रखना है। चित्तौड़गढ़ का दूसरे, चित्तौड़गढ़ का जो किला उसका दूसरा नाम क्या है? खिरजाबाद। बाकी तो अन्य नाम भी है, जब आप दुर्ग पढ़ोगे तो पढ़ोगे आप। खिरजाबाद तेरह सौ तीन से लेकर तेरह सौ तेरह तक क्या करता है अलाउद्दीन खिलजी? खिर्ज खां को क्या कर देता है? चित्तौड़ या मेवाड़ का प्रशासक नियुक्त कर देता है। क्या कर देता है? प्रशासक नियुक्त। क्वेश्चन आएगा, अलाउद्दीन खिलजी ने खिर्ज खां को चित्तौड़ का कौन सा पद नियुक्त किया गया था या कौन से पद पर नियुक्त किया गया था? हवा नहीं लगेगी, हवा नहीं लगेगी आपको अगर यहां से नहीं देखा आपने तो। क्या नियुक्त किया था? प्रशासक। क्या नियुक्त किया था? प्रशासक नियुक्त किया था। इस बात का ध्यान रखना आपको, शासक नियुक्त नहीं किया था। शासक के आगे उपसर्ग कौन सा है? प्रे। इस बात का भी विशेष ध्यान रखना। अब ये जो खिर्ज खां है वो इसके पापा की तरह ही था। यह क्या करता है? तेरह सौ तेरह से लेकर तेरह सौ छब्बीस तक जो तेरह साल है ना, उन तेरह साल में जालोर के कानड़ देव शासक थे ना, उनके भाई थे मालदेव, सोनगरा मालदेव। कौन से गरा? सोनगरा। क्या है ये? चौहान है। सोनगरा चौहान कौन थे? मालदेव। तो थे कौन असलियत में? कानड़ देव के भाई। कौन से देव के भाई? कानड़ देव के भाई। और इनको क्या कर देता है? वहां का प्रशासक नियुक्त कर देता है। कहां का? तेरह सौ तेरह से लेकर तेरह सौ छब्बीस तक चित्तौड़ का प्रशासक। अगर क्वेश्चन आएगा कि तेरह सौ तेरह से लेकर तेरह सौ छब्बीस ये तेरह साल का जो संघर्ष काल है या जो तेरह साल का प्रशासक था वो कौन था? तो मुचाला मालदेव था। इनको मुचाला मालदेव भी कहा जाता है। कौन सा मालदेव? मुछाला मालदेव। मुछाला मालदेव क्यों कह रहे? मुछाला मालदेव।
अब इतना तो पता ही है, मुझे होगी लंबी लंबी जुल्फे होंगी तभी क्या कहते हैं, मुचाला मालदेव कहते हैं। किनको? अलाउद्दीन खिलजी खिर्ज खां को 1303 से लेकर 1313 तक 10 साल तक क्या करता है, चित्तौड़ का प्रशासक नियुक्त करता है। इससे यह प्रशासन संभला नहीं तो 1313 से लेकर 1326 तक इसने, इसने खिर्ज खान ने चित्तौड़ किसको सौंप दिया? मुचाला मालदेव को सौंप दिया। अब मुचाला मालदेव में अगर बुद्धि होती, ताकत या सामर्थ्यवान या इंटेलिजेंट एबिलिटी कैपेसिटी होती, तो इन तेरह साल में छाता तो चित्तौड़ पर चौहान वंश की स्थापना कर सकता था। लेकिन इसने क्या सोचा, भाई कोई चीज एक तो अति परिश्रम करने के बाद मिलती है तब उसका मजा ज्यादा होता है, और एक समय से पहले और भाग्य से ज्यादा मिल जाता है, वो आदमी अपने आप में माता ही नहीं है, घमंड में चूर चूर होता है, तो वह घमंड में ही था ये मुचाला मालदेव। तो अब क्या है, अपने हाथ अपने सर पर मालदेव सॉरी इनका खिर्ज खां का अलाउद्दीन खिलजी का हाथ है, अपन राजा है, यहाँ के प्रशासक है, धीरे धीरे राजा बन जाएंगे। अब क्या है, कोई नहीं आने वाला, अस्तित्व भी खत्म कर दिया। राहुल रतन सिंह जी का पुत्र पुत्र तो था ही नहीं, तो शासक बनेंगे कौन? और इसने कभी वेदांत क्लासेस से, मालदेव ने कभी वेदांत क्लासेस से हिस्ट्री पढ़ी नहीं, पढ़ता तो पता रहता कि राहुल राहब सिंह है, उन्होंने सिसोदा ग्राम की स्थापना की, हिस्ट्री नहीं पढ़ी, थोड़ा कमजोर था, इसीलिए इसने क्या किया, ज्यादा ध्यान नहीं दिया इन तेरह साल में। और उसी के बाद क्या होता है, तेरह सौ छब्बीस में हमीर आता है और सिसोदिया राजवंश की क्या करता है, इसमें स्थापना कर देता है। जब तेरह सौ तीन में, तेरह सौ तीन के अंदर खिर्ज खां को वहां का प्रशासक बनाया गया था ना, तब खिर्ज खां भी कोई आदमी तो बड़ा प्यारा, ये भी आदमी तो बड़ा प्यारा ही था, ये भी इस्तेमाल तो क्या करता है, इसने क्या किया, गंभीरी नदी है ना, गंभीरी नदी, गंभीरी नदी पर पुल का निर्माण करवाया। किसका निर्माण करवाया? पुल का निर्माण। अब ये गंभीरी नदी है ना भाई साहब, ये क्या है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग के रास्ते में आती है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के रास्ते में आती है तो क्या करवाएगा, पुल का निर्माण। और जो ये पुल है ना, उस पुल का निर्माण किससे करवाया था आपको पता है? चित्तौड़ की जो जनता है, प्रजा है, उनके घरों को तोड़ा गया, तीस हजार लोगों की हत्या करवाई गई अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। जब तेरह सौ तीन में जीतता है तो तीस हजार लोगों की क्या करवाता है, कत्ल करवाता है या हत्या करवाता है। हत्या करवाकर क्या करता है, खिर्ज खां को सौंपता है। खिर्ज खां की कि यार कुछ ना कुछ तो मैं भी इंपॉर्टेंट कर देता हूं इसमें, और इसने क्या कर दिया, जो तोड़े गए घर थे ना, उससे गंभीरी नदी पर क्या करवाता है, पुल का निर्माण। देखो क्या करवाता है, तोड़े गए घरों, तोड़े गए घरों के अवशेष, अवशेषों से, अवशेषों से गंभीरी नदी पर, कौन सी नदी पर, गंभीरी नदी पर पुल का निर्माण करवाता है।
सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या करवाता है? पुल का निर्माण करवाता है। तीस हज़ार लोगों का कत्ल किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। अब थोड़ा पीछे आना, थोड़ा सा थोड़ा सा आगे आना आप इधर। आगे आके आपको क्या सीखना है कि भाई साहब गंभीर नदी पर पुल का निर्माण किसने करवाया? खिज्र खान ने करवाया। खिज्र खान क्या करता है? जो चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है उसकी तलहटी या चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग, देखो रे भाई साहब ये है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। अब यह है मेसा के पठार पर, भाई एक पठार पर है, पठार पर है, पहाड़ी नहीं पठार पर है। तो पठार तो जमीन से जमीन है ना, जमीन के स्तर से तो ऊंचा होगा, ऊंचा होगा तो तलहटी किसे बोलते हैं? किले के नीचे वाला जो हिस्सा है ना, नींव है ना, नींव, उस तलहटी में क्या करता है? एक शिलालेख उत्कीर्ण करवाता है। कौन? खिज्र खां। क्या करवाया? शिलालेख। और इस शिलालेख पर तीन उपाधियां मिलती है किसकी? अलाउद्दीन खिलजी की। यह शिलालेख एक मकबरा बना के, एक मकबरा बनाया गया और क्या किया गया? शिलालेख उत्कीर्ण करवाया गया। अगर क्वेश्चन आए कि खिज्र खान ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग में एक मकबरा बनाया, एक शिलालेख बनवा दिया, भाई मकबरा बनाया तो शिलालेख लिखवा दिया। शिलालेख पर तीन उपाधियां कौन कौन सी है? अलाउद्दीन खिलजी खुद को क्या कहता था? सिकंदर, या दूसरा सिकंदर, या सिकंदर ए सानी। खुद को यह समझता था कि अब तो दूसरा सिकंदर कौन है? अलाउद्दीन खिलजी है। साइड मटो, साइड मटो, मतलब बहुत अपने आप में बहुत ही घमंड में चूर चूर था वो। दूसरी उपाधि खुद को क्या कहता है? ईश्वर की छाया। ईश्वर की छाया मतलब, अरे आज आप गांव में देखते होंगे कहीं इंसानों को यह लगता है कि मार में माता जी आवे, मार में भैरू जी आवे, पच में जावे भोपाकन, मार में जुंजार जी आवे, मारकन मार में पितरा जी आवे, तो वो आवे मतलब उनकी छाया आती है। तो ये क्या कहता था कि मैं क्या हूं? ईश्वर की छाया हूं। ये नहीं पेड़ पौधे वाली छाया नहीं है ये। दूसरा तीसरी उपाधि क्या थी? देखो एक तो उपाधि क्या थी इसकी? सिकंदर, इस बात का ध्यान रखना है। दूसरी उपाधि खुद को क्या कहता है कि मैं क्या हूं? ईश्वर की छाया हूं। क्या हूं? ईश्वर की छाया हूं। देखो ये उतार लिया आपने, ये देखो इधर देखना आप, खिज्र खान क्या, खिज्र खान ने क्या किया? मकबरा बनवाया। मकबरे में क्या है? शिलालेख है। कौन सा लेख है? शिलालेख। इसी शिलालेख पर तीन उपाधियां कौन कौन सी है अलाउद्दीन की? अलाउद्दीन की उपाधियां क्वेश्चन आ जाए तो लिख देना रे। एक उपाधि कौन सी है? इधर रहना चाहिए आपका ध्यान। देखो एक उपाधि दे सिकंदर, तो कौन सा है? सेकंड है भाई, पहले सिकंदर तो सिकंदर था। दूसरी उपाधि क्या लिख-, लिखी हुई है? ईश्वर की छाया, ईश्वर की छाया। और तीसरा ये खुद को क्या कहता था कि मैं कौन हूं? संसार का रक्षक हूं। कौन हूं? संसार का रक्षक हूं। खुद को खुद का पता नहीं था, लोगों का रक्षक बन रहा था।
ठीक है, उपाधियां कौन कौन सी है? सिकंदर, ये सानी या सिकंदर सेकंड। दूसरी उपाधि ईश्वर की छाया, तीसरी संसार का रक्षक। तीन इसमें क्या थी? इसकी उपाधियां हैं जो किस पे है? शिलालेख पे। शिलालेख कहाँ है? मकबरे में। मकबरा कहाँ है? चित्तौड़गढ़ की तलहटी में है। 1303 से 1313 तक प्रशासक कौन होता है? वापस साथ साथ में बोलो, वीडियो देख रहे हो बोलो, कौन होता है? 1303 से 1313 तक 10 साल तक। फिर कहा 1313 से 1326, 13 साल पूरे किसने बिताए? मूचाला मालदेव या मालदेव सोनगरा जो चौहान था वो जालोर के कानड़दे का भाई था। ठीक है, उसको मालदेव को तो बेचारे को पता ही नहीं था, हिस्ट्री पढ़ी नहीं थी, वेदांत क्लास में में आता, कोर्स वोर्स लेता तो उसको पता चलता, वीडियो वगैरह देखता तो पता चलता कि उसने क्या सोचा कि रावल रतन सिंह क्या है, अंतिम शासक है, बेटे बेटे तो है नहीं, तो राजा बनेगा कौन, एक भाई है जो नेपाल चला गया, पांच सौ आई। इसने ये सोच के क्या कर लिया, सबसे बड़ी भूल कर ली। बाकी हिस्ट्री वेदांत क्लासेस से पढ़ता तो उसको पता चलता कि राय सिंह एक आदमी है, भूल मत उसको, सिसोदिया घराम की स्थापना की, सिसोदिया वंश बसाया, वो वंश तो कभी ना कभी आएगा ही। उसी टाइम ये आते हैं हमीर देव, सॉरी हमीर, और हमीर कब आए? 1326 में। और क्या करते हैं अगली क्लास में अब हमीर के बारे में चर्चा करेंगे, सिसोदिया राजवंश चलाएंगे, गुहिल राजवंश यहीं पे अपना खत्म होता है। अच्छे से पढ़ाई करना और अपनी तैयारी को धार देते रहना, अच्छे से अच्छे फैक्ट आपके सामने पेश किए जाएंगे। हिस्ट्री के साथ साथ में वही वेदांत क्लासेज आपको वो भी चीजें बताती है जो फैक्ट वाली चीजें हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्लास में।